हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sankalp coaching Ganganagar को और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले।
हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप किसने जीती है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है साइना नेहवाल। अभी हाल ही में साइना नेहवाल ने सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप जीती है। साइना नेहवाल ने ओलंपिक रजत पदक विजेता पीवी सिंधु को हरा करके तिरासीवीं सीनियर 83 सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप के महिला एकल का खिताब जीत लिया। साइना नेहवाल ने लगातार दूसरी बार यह खिताब अपने नाम किया है। अगर हम बात करते हैं सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप के पुरुष एकल खिताब में, तो पुरुष एकल खिताब में सौरभ वर्मा ने युवा खिलाड़ी लक्ष्य सेन को हरा करके यह खिताब जीता है। यानी इस सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप की बात करें तो महिला खिलाड़ी में तो साइना नेहवाल ने और पुरुष एकल खिलाड़ी के अंदर सौरभ वर्मा ने इस चैंपियनशिप को जीता है। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में चौथा भारतीय आसियान एक्सपो और शिखर सम्मेलन, हाल ही में चौथा भारत आसियान एक्सपो और शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है नई दिल्ली। कि अभी हाल ही में नई दिल्ली में चौथा भारत आसियान एक्सपो और शिखर सम्मेलन शुरू हुआ है। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन 21 से 23 फरवरी 2019 के बीच फिक्की द्वारा किया गया। यह वाणिज्य विभाग का फ्लैगशिप इवेंट है। इस एक्सपो में 200 से अधिक प्रदर्शक अपने उत्पादों की प्रदर्शनी लगाई। यह भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का हिस्सा है। यह 10 दक्षिण पूर्व एशियाई देशों का अंतर सरकारी संगठन है। इस संगठन की स्थापना 6 अगस्त 1967 को हुई थी और इसका मुख्यालय जकार्ता, इंडोनेशिया में स्थित है।
हमारा तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य संबंधी प्रचार को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय विजन जीरो सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय विजन जीरो सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है मुंबई। इस क्वेश्चन का सही आंसर है मुंबई। अभी हाल ही में व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य संबंधी प्रचार को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय विजन जीरो सम्मेलन मुंबई में आयोजित किया गया। श्रम और रोजगार मंत्रालय के सचिव हीरालाल सामरिया ने मुंबई में इस विजन जीरो पर तीन दिवसीय सम्मेलन का उद्घाटन किया। मुंबई महाराष्ट्र की राजधानी है। मुंबई मुंबई महाराष्ट्र की राजधानी है। मुंबई को हीरा नगरी के उपनाम से भी जाना जाता है। हमारा चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पहली सेमी हेवी मिसाइल लेंस पनडुब्बी फतेह का अनावरण किया है? पहली सेमी हेवी मिसाइल लेंस पनडुब्बी फतेह का अनावरण किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ईरान। अभी हाल ही में ईरान ने पहली सेमी हेवी मिसाइल लेंस पनडुब्बी फतेह का अनावरण किया है। ईरान के राष्ट्रपति हसन ईरानी ने ईरान की पहली सेमी हेवी मिसाइल लेंस पनडुब्बी फतेह का अनावरण किया। फतेह का फारसी में अर्थ होता है विजेता। फतेह का फारसी में अर्थ होता है विजेता। मिसाइलेस पनडुब्बी फतेह पर सतह से सतह पर मार करने वाली ऐसी मिसाइलें लगी है जिनकी मारक क्षमता करीब 2000 किलोमीटर है। यानी ये मिसाइलें इजराइल और अमेरिकी सैन्य अड्डों तक पहुंचने में समर्थ है। पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने स्थानीय मतदान के लिए न्यूनतम योग्यता के लिए विधेयक पारित किया है? तो किस राज्य ने ये विधेयक पारित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है राजस्थान। अभी हाल ही में राजस्थान ने, राजस्थान राज्य की विधानसभा ने स्थानीय मतदान के लिए न्यूनतम योग्यता के लिए विधेयक पारित किया है। राजस्थान की विधानसभा ने पंचायत और नागरिक चुनावों के उम्मीदवारों के लिए न्यूनतम शिक्षा मानदंड को समाप्त करने के लिए राजस्थान पंचायती राज विधेयक 2019 और राजस्थान नगरपालिका संशोधन विधेयक 2019 पारित किया है। अगर हम बात करते हैं राजस्थान की, तो राजस्थान को सबसे पहले राजपुताना नाम 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस ने दिया। राजपुताना नाम जॉर्ज थॉमस ने 1800 में दिया। अठारह में कर्नल जेम्स टोड ने the annals and antiquities of Rajasthan में राजस्थान के लिए सबसे पहले रजवाड़ा, रायथान या राजस्थान शब्द का प्रयोग किया। तो राजस्थान शब्द का पहली बार प्रयोग किया था कर्नल जेम्स टोड ने अठारह में। 117 साल बाद यानी 1946 में राजस्थान शब्द का दूसरी बार प्रयोग पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था अखिल भारतीय देशी राज्य लोक परिषद के सम्मेलन में। पहली बार राजस्थान अठारह कर्नल जेम्स टोड, दूसरी बार राजस्थान पंडित जवाहरलाल नेहरू 117 साल बाद 1946 और 1946 के चार साल बाद 26 जनवरी 1950 में राजपुताना, जो पहले शब्द चल रहा था राजपुताना, तो 26 जनवरी 1950 को एकीकरण के छठे चरण में राजपुताना का नाम बदलकर राजस्थान कर दिया गया। राजस्थान दिवस मनाते हैं 30 मार्च को और राजस्थान स्थापना दिवस 1 नवंबर को। राजस्थान दिवस 30 मार्च, राजस्थान स्थापना दिवस 1 नवंबर। छठा क्वेश्चन, हाल ही में विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र किस राज्य में बना है? हाल ही में विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र किस राज्य में बना है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है हिमाचल प्रदेश। अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश में विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र बनाया गया। विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र हिमाचल प्रदेश और भारत का सबसे ऊंचा बांध भी हिमाचल प्रदेश भाखड़ा बांध। हिमाचल प्रदेश जिसकी राजधानी है शिमला। तो हिमाचल प्रदेश के अंदर दो ऊंचाई वाले क्वेश्चन हो गए कि भारत का सबसे ऊंचा बांध हिमाचल में भाखड़ा बांध और विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र भी हिमाचल प्रदेश में। सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पाँच एकड़ से कम जमीन वाले किसानों को नौ हजार रुपये सालाना देने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है आंध्र प्रदेश, कि अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश राज्य ने पाँच एकड़ से कम जमीन वाले किसानों को नौ हजार रुपये सालाना देने की घोषणा की है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने अन्नदाता सुखी भव योजना एक योजना है, अन्नदाता सुखी भव योजना 2019-20 में ये घोषणा की कि जिस के पाँच एकड़ से कम जमीन वाले प्रत्येक, यानी वो किसान जिसके पाँच एकड़ से कम जमीन होगी उसे नौ हजार रुपये दिए जाएंगे सालाना। अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश से अलग होकर के उनतीसवां राज्य 2 जून 2014 को बना तेलंगाना। तेलंगाना 2 जून 2014 को भारत का उनतीसवां राज्य बना जो आंध्र प्रदेश से अलग हुआ। कभी भारत का क्षेत्रफल में चौथा बड़ा राज्य था आंध्र प्रदेश, आज चौथा बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों की 10 वर्षों तक राजधानी रहेगी हैदराबाद। 10 वर्ष के पश्चात तेलंगाना की हैदराबाद और आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती। आंध्र का नया नाम सीमांध्र है। आंध्र का नया नाम सीमांध्र है। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने चालू वित्त वर्ष में अब तक के कितने करोड़ की जीएसटी चोरी का पता लगाया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है बीस हजार। अभी हाल ही में सरकार ने चालू वित्त वर्ष में बीस हजार करोड़ की जीएसटी चोरी का पता लगाया है। हमारा नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने कर और बैंकिंग मामलों में मामलों पर सूचना के आदान प्रदान के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ब्रुनेई। अभी हाल ही में भारत ने कर और बैंकिंग मामलों पर सूचना के आदान प्रदान के लिए ब्रुनेई के साथ समझौता किया है। हमारा दसवां और अंतिम क्वेश्चन, हाल ही में किसे नाइटहुड की उपाधि से नवाजा गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है एलिस्टर कुक को अभी हाल ही में नाइटहुड की उपाधि से नवाजा गया है। अभी हाल ही में एलिस्टर कुक को नाइटहुड की उपाधि से नवाजा गया है। एलिस्टर कुक इंग्लैंड के पूर्व कप्तान हैं। एलिस्टर कुक इंग्लैंड के पूर्व कप्तान हैं। कुक ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर में कई रिकॉर्ड तोड़े और बनाए भी। एलिस्टर कुक ने उनसठ टेस्ट मैचों में इंग्लैंड की कप्तानी की है।
ब्रिटिश राजा या रानी द्वारा किसी व्यक्ति की उपलब्धियों या देश की सेवा के लिए नए साल में नाइटहुड दिया जाता है। जिसे यह सम्मान दिया जाता है उसके नाम के आगे श्री की जगह सर लिखा जाता है। श्री की जगह सर लिखा जाता है। वो क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से देना था, हाल ही में किस राज्य ने मीठी क्रांति मीठी क्रांति योजना की शुरुआत की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था झारखंड। इस क्वेश्चन का सबसे पहले आंसर दिया है आज अभिलाष पिंडार ने, दूसरा नंबर है फतेह जंग सिंह का, तीसरा है अमन चाहर का। तो आप तीनों को बहुत बहुत बधाई। नेक्स्ट वीडियो में भी आप, हम चाहेंगे कि ऐसे ही जवाब देते रहें सबसे पहले। अब वो क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से देना है, हाल ही में दो तटरक्षक जिला मुख्यालयों वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? दो तटरक्षक जिला मुख्यालयों वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? कमेंट बॉक्स के माध्यम से आपको आंसर देना है। जो सबसे पहले दूसरा तीसरा नंबर होगा उसका नाम आगे के नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। आप जल्दी से जल्दी sankalp coaching Ganganagar YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन बटन को प्रेस कर लें, संकल्प के साथ जुड़े रहें। धन्यवाद। एक बार फिर मैं इन क्वेश्चनों को रिपीट कर रहा हूँ। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप किसने जीती है? दिमाग में आंसर आ जाना चाहिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर है साइना नेहवाल। इस क्वेश्चन का सही आंसर है साइना नेहवाल। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में चौथा भारत आसियान एक्सपो और शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? तो इस क्वेश्चन का आंसर है दिल्ली। चौथा भारत आसियान एक्सपो और शिखर सम्मेलन दिल्ली में शुरू हुआ। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में व्यावसायिक सुरक्षा और स्वास्थ्य संबंधी प्रचार को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय विजन जीरो सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो इस क्वेश्चन का आंसर है मुंबई। हमारा चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पहली सेमी हेवी मिसाइल लेस पनडुब्बी फतेह का अनावरण किया? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ईरान। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ईरान। ईरान ने हेवी मिसाइल लेस पनडुब्बी फतेह का अनावरण किया है। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने स्थानीय मतदान के लिए न्यूनतम योग्यता के लिए विधेयक पारित किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है राजस्थान।
हमारा छठा क्वेश्चन, हाल ही में विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र किस राज्य में बना है? तो इसका आंसर है हिमाचल प्रदेश में अभी हाल ही में विश्व का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र बनाया गया है। सातवां क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने पाँच एकड़ से कम जमीन वाले किसानों को नौ हजार रुपये सालाना देने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है आंध्र प्रदेश। आठवां क्वेश्चन, हाल ही में सरकार ने चालू वित्त वर्ष में अब तक कितने करोड़ की जीएसटी का पता लगाया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है बीस हजार करोड़ रुपए। हमारा नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने कर और बैंकिंग मामलों पर सूचना के लिए सूचना के आदान प्रदान के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ब्रुनेई। हमारा दसवां क्वेश्चन, हाल ही में किससे नाइटहुड की उपाधि से नवाजा गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है एलिस्टर कुक को नाइटहुड उपाधि के लिए नवाजा गया।